नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूज ओल इंडिया मैं मैं हूँ आपके साथ प्रद्यमने शर्मा एक नज़र डालते हैं उत्तर पदेश की फटाफट खबरों पर हापड में पुलिस के सामने हाईवे पर कार सवार युवको और ट्रैफिक नेमों की धज्य ओड़ाई है हापड पुलिस के सामने गाड़ी की छट पर बैट कर यूवक स्टंट कर रहे थे हुडदंगी 8-10 गाड़ीों में स्टंट करने घर से निकले थे इस्टन्ट का वीडियो शोचल मीडिया पर जम कर वैरल हो रहा है अम्रोहा के धनौरा तहसीर इलाके में राश्य लोगदल के किसान महापंचायत को समोधित करने पहुचे जहिंत चौदरी ने कृषिव कानूनों के विरोध में केंदर सरकार पर जम कर हमला बोला उन्होंने काए कि इस कानून का एक फायदा भी नहीं है साथ ही कहा कि किसानों के साथ जिस तरीके से व्यवार सरकार कर रही है वो पूरी तरीके से गलत है उत्रागंड में हुई त्रासदी के बाद उत्तरपदेश सरकार ने भी गंगा के किनारे के सभी जन्पदों को हाई लट पर रहने के निर्देश जारी कर दी है इसी कड़ी में अम्रोहा प्रशाशन भी अलट पर है अम्रोहा जिलादिकारी उमेश बिश्रा पुलिस अदिक्शक सुनीता सहेत प्रशाशन के अमले ने गंगा किनारे बसे गाओं में खुद मौकी पर जाकर लोगों को दूर रहने की सला दी है और वहीं अम्रोहा के सदर कोतवाली पुलिस ने जाली करंसी बनाने वाले गैंग के चार शातिर लोगों को गिरफतार किया है उनके पास से भारी मातरा में नकली नोट के साथ साथ अन्य सामन भी जब्त किया गया मैनपुरी के बेवर थान श्चेतर में पान साल की मासूम बच्ची के साथ रिष्टे के चाचा ने दुशकर्म किया गंबीर हालत में मासूम को सेफ़ाई मेडिकल कॉलिज में लाच के लिए भरती कराया गया है गटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने पीड़ता के पिता की तेरीर पर पुलिस ने आरूपी के खिलाफ मुकदमा दर्च किया रामपुर में ग्रामीड आवास बनवाने के लिए साथ साल से अधिकारियों के चक्कर काट रहे हैं ग्रामीड लेकिन उसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है ग्रामीड ने मीडिया के माद्यम से मुख्यमंत्री से न्याएकी कोहर लगई उननाओ में बायकों में हुई भिडंत में एक शक्स की मौथ हो गई है दरहاصل चार बायक आपस में भिड़ गई ही जिसकी वजह से एक की मोके पर ही मौथ हो गई है दूसरा शक्स गंभी रूपस से घाल हो गया है आगरा एक्सप्रेस वे के बड़ा गाउ पुल के पास का ये पूरा वम्रा बताया जा रहा है गाजीबुर में सीम योगी रितिनाथ ने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि पुरवांचल एक्सप्रेस वे का अप्रेल तक शुबारम किया जाएगा जिससे यूपी में रोजगार के अफसर बढ़ेंगे साथ इनोंने कहा है कि यूपी में माफिया संस्कृती खत्म हो गई है और यूपी सरकार हर तबके के लिए काम कर रही है संबल से खबर है पुलिस ने मादक पदार्थ की तसकरी और बिकरी करने वाले ड्रग गैंग का भंड़ा फोर कर दिया है पुलिस ने ड्रग गैंग की महिला सरगना समेथ 4 आरोपियों को गरफतार किया वहीं पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रा में गांजा डोडा बरामत किया सिंगरोली जिले में आयोजेत ग्रामोदे शिवर में लोगों द्वारा अपनी समस्तिया दर्च कराई गई इसी कड़ी में ग्रामीड हजरत मुहंबद ने पंचायत पर कंबीर आरोप लगाते हुए बताया कि पंचायत द्वारा रोजगार नहीं दिया जाता है जबकि उनके जॉब कार्ड में उपस्तिती दर्च की गई है इनकरोली जिले के भरसेडा ग्राम में आयोद्या में बन रहे श्री राम मंदिर निर्मान के लिए निधी संग्रेव राम मंदिर बनाने की खुशी को लेकर सैकड़ो राम वक्तों द्वारा भगवा यत्रन का लिखाई फिलाल यूबी फटापट में सिर्फ इतना ही बने रहे है नियूजवल इंडिया के साथ नमस्कार